अस्सलाम वालेकुम everyone, this is Bilal from videowaliSarkar। और आज की इस वीडियो के अंदर जो सेलफोन हमारे पास आया है भाई, वो बेसिकली हुआवेई का टॉपेस्ट एंड फ़ोन है। यानी कि अगर आप मुझसे पूछे कि हुआवेई का सबसे महंगा फ़ोन इस टाइम कौन सा चल रहा है या हुआवेई का सबसे टॉप एंड फ़ोन कौन सा चल रहा है, तो भाई यही वो फ़ोन है। और ये उस फ़ोन का भी सबसे टॉप एंड वेरिएंट है जिसकी आज हम अनबॉक्सिंग करने वाले हैं। हुआवेई ने बेसिकली हर साल ही ट्रेंड बनाया हुआ है कि उनके दो फ्लैगशिप फ़ोन्स आते हैं, एक उनकी मेट सीरीज़ का होता है और एक उनकी पी सीरीज़ का फ़ोन होता है। इस टाइम जो P40 series है वो चल रही है और P40 series के अंदर जो सबसे टॉप एंड वाला फ़ोन है वो P40 Pro Plus है। इससे पहले हम P40 की अनबॉक्सिंग कर चुके हैं। ये जो मोबाइल फ़ोन है ये P40 Pro से भी अगले लेवल के ऊपर जा रहा है और P40 Pro Plus के अंदर ये जो वेरिएंट हमारे पास मौजूद है ये P40 Pro Plus का भी सबसे टॉप एंड वेरिएंट है, यानी कि पाँच सौ बारह जी बी की जो इंटरनल स्टोरेज है वो ये लेकर आता है। आठ जी बी रैम जो है वो यहाँ पर लगाई गई है। और इंटरेस्टिंग चीज़ ये है कि क्योंकि ये P40 Pro Plus है तो यहाँ पर जो हमें बिल्ड मटेरियल देखने को मिलता है वो वाइट सेरामिक है। आ, इसके बैक साइड पर ग्लास नहीं है बल्कि सेरामिक बिल्ड दी गई है। और ओवरऑल ये जो फ़ोन है काफ़ी एक्साइटिंग किस्म की डिवाइस है। तो हम देखते हैं कि अगर आप हुआवेई के ऊपर पैसे खर्चते हैं और आप हुआवेई की बिल्कुल टॉप एंड डिवाइस खरीदते हैं आ, तो आपके कितने फीचर्स वाले जो अरमान है वो पूरे होंगे। आ, सील जो है वो हमने यहाँ से उतार ली है। बाय the way ये जो फ़ोन है ये फाइव जी के अंदर आता है, किरिन नाइन नाइन्टी के चिपसेट के साथ आता है। और जितने भी फ़ोन्स आए हैं P40 series के वो सब फाइव जी के अंदर आए हैं, तो इनका फोर जी वेरिएंट लॉन्च ही नहीं हुआ। और किरिन नाइन नाइन्टी फाइव जी का जो चिपसेट है सेवन नैनोमीटर का चिपसेट है और वही इस मोबाइल फ़ोन के अंदर इस्तेमाल किया गया है। और फ़ोन को कर लेते हैं हम अनबॉक्स। जब आप बॉक्स को खोलेंगे तो सबसे पहले देखने को मिल जाती है आपको आपकी डिवाइस, और उसके साथ अगर आप इस साइड पे देखते हैं तो कुछ मिल नहीं रहा, लेकिन फ़ोन की जगह बनाई गई है। फ़ोन को मैं बॉक्स से यहाँ पर निकाल लेता हूँ। आप देख सकते हैं कि यहाँ पर फिंगर का जो निशान है वो बनाया गया है और उसके पीछे रीज़न ये है कि ये एक इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर के साथ आता है। मैं इस मोबाइल फ़ोन को ऑन कर लेता हूँ और बाय the way इस मोबाइल फ़ोन का जो डिस्प्ले है वो भी एक बहुत यूनिक किस्म का डिस्प्ले है, तो उसके ऊपर भी बात करेंगे। खैर फर्दर इन the box आपको जो चीज़ें देखने को मिल जाती हैं उसमें सबसे पहले तो एक बुकलेट है जिसके अंदर नॉर्मली पेपर वर्क होता है, but due to the fact कि ये एक रिव्यू यूनिट है तो I think इसलिए पेपर वर्क यहाँ पर मौजूद नहीं है। आपको एक सिम इजेक्शन पिन देखने को मिल जाती है जिसको मैं यहाँ पर रिमूव कर लेता हूँ। इसके अलावा फर्दर इन the box आपको देखने को मिल जाता है 40 वाट का सुपर चार्जर। अब to be very honest on this one, I believe कि इस साल हुआवेई को ये जो 40 वाट का सुपर चार्जर है इसको इंक्रीज करके एटलीस्ट 65 वाट के ऊपर चले जाना चाहिए था, क्योंकि हुआवेई ने मेट 20 सीरीज़ के ऊपर ये 40 वाट का चार्जर दिया था। अब ऐसा नहीं है कि ये स्लो है, ये बहुत तेज़ चार्जिंग प्रोवाइड करता है, लेकिन मेरे हिसाब से P40 Pro Plus जैसी डिवाइस के साथ आपको इससे बेहतर चार्जर मिलना चाहिए था, क्योंकि ये चार्जर अब काफ़ी टाइम गुजार चुका है। आपको एक टाइप सी की केबल देखने को मिल जाती है जो कि अंदर से पर्पल है, जो रिप्रेजेंट कर रही है कि बेसिकली ये हुआवेई की सुपर चार्ज वाली केबल है। और इसके अलावा आपको देखने को मिल जाते हैं ईयरफोन्स। अब ये ईयरफोन्स वही ईयरफोन्स हैं जो कि इससे पहले हम हुआवेई के P40 Pro के ऊपर भी देख चुके हैं।
यहाँ पर मैं ये चीज़ इंक्लूड ज़रूर करना चाहूँगा कि इसके अंदर ऑल दो सुपर चार्जर को इंक्लूड नहीं किया गया इससे बड़े 40 वॉट से, लेकिन जो चीज़ इसके अंदर चार्जिंग में सबसे ज़्यादा इंक्रीज़ की गई है वो ये है कि ये पहली बार है कि कोई भी फ़ोन पूरी इंडस्ट्री में 40 वॉट की वायरलेस चार्जिंग को सपोर्ट करता है। तो वो चीज़ डेफिनेटली इसके अंदर की गई है। उसके लिए आपको ख़ास हुआवे का वायरलेस चार्जर लेना पड़ेगा, लेकिन एटलीस्ट वो वाली जो फैसिलिटी है वो यहाँ पर अवेलेबल है। हम इसके ऊपर से ये जो प्लास्टिक है इसको रिमूव कर लेते हैं और क्योंकि ये एक सेरेमिक वर्जन के अंदर आता है तो इसकी जो लुक है वो किसी भी दूसरे फ़ोन की निस्बत बहुत ज़्यादा प्यारी है। और आप देख सकते हैं कि फ़ोन का मेजॉरिटी हिस्सा जो है वो इसका कैमरा सेटअप है, क्योंकि हुआवे की जो पी सीरीज़ है ये दो चीज़ों के ऊपर बहुत ज़्यादा फोकस करती है। एक तो कैमराज होते हैं और यहाँ पर आप देख सकते हैं इस मोबाइल फ़ोन के अंदर एक दो तीन चार पाँच छः सात कैमराज लगाए गए हैं। तो सात तो कैमराज इस मोबाइल फ़ोन के अंदर अवेलेबल हैं। तो पहली चीज़ तो कैमराज होते हैं और दूसरा होता है उसकी बिल्ड। इसके बैक साइड पर ये शीशा नहीं है, ये सेरेमिक है। जिस तरह आपकी टाइल्स वगैरह के अंदर सेरेमिक होता है ये वही मटेरियल लगाया गया है और ये शीशे से भी ज़्यादा आपको स्क्रैच रेजिस्टेंस प्रोवाइड करता है। अगर आप इसके ऊपर कोई भी चीज़ रगड़ेंगे तो इसके ऊपर स्क्रैच नहीं पड़ने वाला। ये कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास सिक्स से भी ज़्यादा प्रोटेक्शन देता है। आ, नीचे वाली साइड पर आपको टाइप सी की पोर्ट देखने को मिल जाती है और उसके अलावा आपकी सिम स्लॉट अवेलेबल है। अब इस फ़ोन के बॉक्स पर लिखा हुआ था कि ये ड्यूल सिम फ़ोन है, तो हम इसको देख भी लेते हैं कि इसमें कितनी सिम कार्ड चलेंगी। ऑल्दो मुझे पूरी उम्मीद है कि यहाँ पर आपको मेमोरी कार्ड की स्लॉट नहीं मिलेगी और ऐसा ही है, यहाँ पर आपके पास ड्यूल सिम की ऑप्शन अवेलेबल है और अगर आप चाहें तो यहाँ पर आप नैनो मेमोरी कार्ड डाल सकते हैं, जो कि हुआवे के अपने मेमोरी कार्ड्स होते हैं, pakistan में इजीली अवेलेबल नहीं होते, लेकिन I don't think so कि किसी को ज़रूरत पड़ेगी, क्योंकि पाँच सौ बारह जी बी की जो इंटरनल स्टोरेज है वो इस फ़ोन के अंदर आउट ऑफ the box आपको देखने को मिल जाती है। मैं इस फ़ोन को जल्दी से सेटअप कर लेता हूँ और उसके बाद मिलते हैं। ओके, तो फ़ोन यहाँ पर मैंने फाइनली सेटअप कर लिया है। अब सबसे पहली चीज़ जो कि इस मोबाइल फ़ोन के बारे में कोई भी बंदा नोटिस करेगा वो ये है कि इस मोबाइल फ़ोन का जो डिस्प्ले है वो बेसिकली कोई नॉर्मल डिस्प्ले नहीं है, ये साइड से कर्व है और बहुत ज़्यादा कर्व है। और ये चीज़ हमने इससे पहले भी कुछ डिवाइसेस में देखी है कि साइड से डिस्प्लेस को बहुत ज़्यादा कर्व किया जाता है, लेकिन जो इंटरेस्टिंग चीज़ है वो ये है कि ये मोबाइल फ़ोन का डिस्प्ले क्वाड कर्व के साथ आता है, जिसका मतलब बेसिकली ये है कि ये ऊपर वाली साइड से भी कर्व है और नीचे वाली साइड से भी कर्व है। तो अगर आप इसके नीचे वाली साइड पर भी देखें तो यहाँ पर इसका जो कॉर्नर है वो आता है और उसके अलावा ये वाला जो एरिया है ये सारा इसका डिस्प्ले है, जिसकी वजह से ये काफ़ी यूनिक किस्म की लुक प्रोवाइड करता है। इसके अलावा एक और चीज़ जो कि आप नोटिस करेंगे वो ये है कि इस मोबाइल फ़ोन की फ्रंट और बैक साइड कोई भी हो, ज़्यादातर जो एरिया है वो इसके कैमराज नहीं ऑक्यूपाई किया हुआ है। बैक साइड पर भी आप देख सकते हैं काफ़ी बड़ा एरिया है जिसमें इसके कैमराज लगाए गए हैं और फ्रंट साइड के ऊपर भी आपको ड्यूल कैमरा सेटअप देखने को मिल जाता है। और यहाँ पर जो नॉच है वो काफ़ी बड़ी रखी गई है। इसको नॉच तो नहीं कहूँगा, इसको पंच होल कहूँगा मैं, लेकिन ये इतना बड़ा पंच होल रखने के पीछे एक ख़ास रीज़न है और वो रीज़न ये है कि यहाँ पर आपका जो सेल्फी कैमरा है वो बत्तीस मेगापिक्सल का लगाया गया है, लेकिन इसके साथ एक डेप्थ सेंसर दिया गया है जो कि आपको पोर्ट्रेट शॉट्स में हेल्प करेगा। और उसके अलावा सेंटर के अंदर आपकी फेस आईडी की टेक्नोलॉजी दी गई है। तो नॉर्मली जो फ़ोन्स आते हैं एंड्रॉयड वाली साइड के अंदर, उसके अंदर जो फेस आईडी होती है वो सिर्फ कैमरा का यूज़ करती है, लेकिन यहाँ पर बाकायदा तौर पर सेंसर्स लगाए गए हैं, तो इसकी जो फेस आईडी है वो बहुत ज़्यादा सिक्योर है और एंड्रॉयड स्पेस के अंदर one of the most securest face ID है, क्योंकि इसको तस्वीर या वीडियो दिखा के फूल नहीं किया जा सकता। इसके अलावा बायोमेट्रिक्स के लिए आपको इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर भी देखने को मिल जाता है, जो कि अगेन बहुत ज़्यादा तेज़ है और क्योंकि इसके अंदर बाकायदा सेंसर्स लगाए गए हैं तो ये काफ़ी वेरियस एंगल्स के ऊपर फेस आईडी की सपोर्ट भी प्रोवाइड कर देता है। इसके अलावा जो डिस्प्ले यहाँ पर लगाया गया है ये हुआवेई की तरफ से पहला डिस्प्ले है जो कि 60 हर्ट्ज से ऊपर जा रहा है, तो यहाँ पर 90 हर्ट्ज का डिस्प्ले लगाया गया है। अब मुझे ये बात पता है कि आप में से कुछ लोग क्रिटिसाइज़ करेंगे कि भाई 120 हर्ट्ज, 144 हर्ट्ज ये आने वाली बात होती है, ये 90 हर्ट्ज का क्या फ़ायदा है। वेल, पहली बात तो ये है कि ये एमोलेड है, तो यहाँ पर जो इंपॉर्टेंट चीज़ है वो ये है कि ये एमोलेड में 90 हर्ट्ज है, लेकिन उससे ज़्यादा इंपॉर्टेंट बात यह है कि जब इस फ़ोन को रिवील किया गया था उस टाइम पर भी ये बात बोली गई थी कि इस मोबाइल फ़ोन के अंदर सिर्फ सॉफ्टवेयर अपडेट के थ्रू 120 हर्ट्ज़ को भी अनलॉक किया जा सकता है, लेकिन 120 हर्ट्ज़ इस मोबाइल फ़ोन के ऊपर इसलिए नहीं दिया गया क्योंकि 120 हर्ट्ज़ के ऊपर जो बैटरी है वो बहुत ज़्यादा कंज्यूम होती है और हुआवेई के जो फ़ोन्स हैं वो जनरली बैटरी लाइफ की तरफ से बहुत अच्छे रहते हैं और यही वजह है कि इस मोबाइल फ़ोन के अंदर भी 90 हर्ट्ज़ को किया गया है। तो थोड़ा सा कॉम्प्रोमाइज़ किया गया है, लेकिन एटलीस्ट आपको जो बैटरी लाइफ है वो अच्छी देखने को मिलेगी। यहाँ पर 4200 एम ए एच की बैटरी लगाई गई है और 40 वॉट की आपको वायरलेस और वायर्ड क्विक चार्जिंग देखने को मिल जाती है। इसके अलावा एक और चीज़ जो कि सबसे पहली बार इसी फ़ोन पे आई है वो ये है कि ये मोबाइल फ़ोन 27 वॉट की रिवर्स वायरलेस चार्जिंग सपोर्ट करता है, यानी कि अगर आप इस मोबाइल फ़ोन के थ्रू किसी और डिवाइस को चार्ज करना चाहते हैं तो ये 27 वॉट तक की जो पावर है वो प्रोवाइड कर सकेगा। अब क्योंकि हम इस मोबाइल फ़ोन के आ, बाकी फीचर्स को डिस्कस कर चुके हैं तो मेरे हिसाब से कैमरास की बात कर लेते हैं, कैमरास के फीचर्स को डिस्कस कर लेते हैं और उसके बाद मैं आपको कुछ सैंपल्स भी दिखा दूंगा। यहाँ पर जो मेन कैमरा है वो 50 मेगापिक्सल का है और ये 50 मेगापिक्सल के हिसाब से किसी भी फ़ोन में आने वाला सबसे बड़ा सेंसर है। तो जनरली मोबाइल फ़ोन्स के अंदर मेगापिक्सल को बढ़ा दिया जाता है, लेकिन सेंसर का जो साइज़ है उसको इंक्रीज़ नहीं किया जाता और उसकी वजह से जो आपको इमेजेस हैं वो उतनी बेहतर नहीं मिलती। यहाँ पर मेन कैमरा 50 मेगापिक्सल का है और बहुत बड़ा सेंसर है। उसके अलावा 40 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड एंगल कैमरा लगाया गया है, आठ आठ मेगापिक्सल के दो टेलीफोटो जूम लेंसेज लगाए गए हैं और ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर दो जूम कैमरास लगाने के पीछे रीज़न ये है कि जो पहला जूम कैमरा है वो three x optical zoom provide करता है, तो अगर आप नॉर्मल इमेज से थोड़ी सी जूम करना चाहते हैं तो आप थ्री एक्स ऑप्टिकल जूम वाले कैमरा का यूज़ करेंगे। और उसके बाद ये जो नीचे वाली साइड पर आपको स्क्वायर कैमरा नज़र आ रहा है ये बेसिकली आपका टेन एक्स ऑप्टिकल जूम वाला कैमरा है, तो ये बिल्कुल ही ऑब्लिटरेट कर देता है हर चीज़ को और दस टाइम आपको जूम प्रोवाइड करता है। और दस एक्स जूम होने की वजह से ही थ्री एक्स जूम वाला कैमरा लगाया गया है, क्योंकि वन से सीधा टेन एक्स पे जाने का कोई फ़ायदा नहीं होता। दरमियान में उन्होंने एक स्टॉप दिया हुआ है थ्री एक्स का, तो आप वन पे रहेंगे, फिर थ्री एक्स पे जाएंगे और उसके बाद आप टेन एक्स ऑप्टिकल जूम कर सकते हैं। और क्योंकि ये mobile phone ten X optical zoom provide करता है तो ये हंड्रेड एक्स तक डिजिटल जूम प्रोवाइड कर सकता है। और इस मोबाइल फ़ोन के बारे में कहा यह जाता है कि फिफ्टी एक्स तक इसका जो रिज़ल्ट है वो काफ़ी हद तक यूजेबल रहता है। मैं यहाँ पर कुछ सैम्पल्स डाल देता हूँ ताकि आप खुद गेस कर सकें जो मैंने सुबह के टाइम लिए हैं। इसके अलावा इस मोबाइल फ़ोन के अंदर जो नाइट मोड है उसको भी बहुत बेहतर बनाया गया है। मैंने कुछ सेल्फीज़ ली जहाँ पर सिर्फ इस मोबाइल फ़ोन की अपनी स्क्रीन की लाइट मौजूद थी और उन सेल्फीज़ का भी रिज़ल्ट बहुत ज़्यादा कमाल आया है। हमने कुछ बैक कैमरा की पोर्ट्रेट ली, अगेन वहाँ पर भी सिर्फ इस मोबाइल फ़ोन के थ्रू ही ये रिज़ल्ट आया है। एक्चुअल में आप देख सकते हैं कि जो रिज़ल्ट है वो काफ़ी ज़्यादा डिफरेंट है अगर आप किसी और कैमरा से खींचते हैं। तो ओवरऑल जो मोबाइल फ़ोन है ये एक बीस्टली डिवाइस है, प्राइस बहुत ज़्यादा है। और उसके अलावा अगर आप इस मोबाइल फ़ोन को बाय करते हैं तो आपको हुआवेई की ऐप गैलरी मिलेगी जिसके थ्रू आप सब कुछ डाउनलोड कर सकते हैं। गूगल की जो सर्विसेज हैं वो इस मोबाइल फ़ोन के ऊपर भी अवेलेबल नहीं है, लेकिन मेरे हिसाब से ये वो सबसे आसान डिवाइस है जिसके ऊपर आप हुआवेई की ऐप गैलरी को यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि इस मोबाइल फ़ोन की जो स्पेसिफिकेशंस हैं वो हर चीज़ को थोड़ा थोड़ा वर्थ it बना देती हैं। आप लोग मुझे कमेंट से बताइएगा कि इस फ़ोन, इस फ़ोन के रिलेटेड आपके क्या ओपिनियंस हैं, आपको ये फ़ोन कैसा लगा है और इसके अलावा आप इस फ़ोन से क्या एक्सपेक्टेशन लगा कर बैठे हैं और ओवरऑल हुआवेई के फ़ोन के बारे में आपको क्या चीज़ पसंद आती है। चैनल पर नया तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मैं कोशिश करूँगा इस तरह की यूनिक डिवाइसेस आप लोगों के लिए लेता हूँ। वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, दोस्तों शेयर कर दीजिएगा। इस वीडियो में इतना ही। This is Bilal signing off. अल्लाह हाफिज़।